jwalamukhi earth का मोस्ट डिस्ट्रक्टिव नेचर दुनिया में लोगों के लिए नज़ारा बन गया है। फव्वारे की तरह उछलता यह लावा पूरी दुनिया से लोगों को अपनी तरफ आकर्षित कर रहा है। jwalamukhi के फटने की खबर पाते ही दुनिया भर से हजारों लोग यहाँ इकट्ठा हो रहे हैं। एक नज़ारे की झलक को अपनी आंखों के साथ अपने कैमरे में भी कैद करना चाहते हैं। कुछ लोग यहाँ खाने की चीज़ों को पकाकर लुत्फ़ उठा रहे हैं। volcano यानी jwalamukhi अर्थ की सबसे ज़्यादा तबाही मचाने वाली एक्टिविटी है। इसकी चपेट पे आने पर कोई भी चीज़ जीवित नहीं बचती, सब कुछ खत्म हो जाता है। jwalamukhi से निकलता या धधकता लावा का टेम्परेचर 1100 डिग्री सेंटीग्रेड से भी ज़्यादा होता है। यह लावा इतना ज़्यादा गर्म होता है कि इसके कूल होने तक सब कुछ पिघल कर आगे बढ़ता रहता है। तो आइए जानते हैं volcano से जुड़े हुए कुछ interesting fact. Volcano word Italy के वोल्कन आइलैंड से लिया गया है। रोमन ऐसा मानते थे कि यह island Roman god of fire, जिनका नाम वोल्कन था, यह आइलैंड उनकी वर्कशॉप की एक चिमनी थी जिससे अपनी सेना के लिए वो वेपन्स तैयार किया करते थे। दुनिया में 1500 से ज़्यादा volcano हैं। इसमें लगभग 500 एक्टिव volcano हैं। वर्ल्ड के 75% volcano रिंग्स ऑफ फायर पर स्थित हैं। रिंग्स ऑफ फायर जो पैसिफिक ओशियन का हिस्सा है, दुनिया के 90% अर्थक्वेक्स का घर रिंग्स ऑफ फायर है। यह rings of fire South America के दक्षिणी किनारे से स्टार्ट होकर नॉर्थ अमेरिका के समुद्री तट के साथ चलते हुए जापान और इंडोनेशिया से आगे बढ़कर न्यूजीलैंड में समाप्त होती है। इस धरती पर सबसे ज़्यादा तबाही मचाने वाले volcano Mauna Loa Hawaii USA, Mount Fuji Japan, Krakatoa and Tambora Indonesia इस रिंग्स ऑफ फायर पर प्रेजेंट हैं। दुनिया का सबसे बड़ा volcano मौना लुआ अमेरिका में है। यह सी लेवल से 13,677 फीट ऊंचाई पर है। अगर मौना लुआ के बेस से इसकी चोटी की ऊंचाई ले तो माउंट एवरेस्ट से भी ज़्यादा ऊंचा है। jwalamukhi धरती के साथ साथ समुद्र के अंदर भी फटते हैं। साइंटिस्ट ने अब तक 80 से ज़्यादा jwalamukhi का पता समुद्र के अंदर भी लगा लिया है। jwalamukhi फटते कैसे हैं? अर्थ का सबसे अंदर का हिस्सा यानी इनर कोर बहुत ज़्यादा गर्म है। इसका टेम्परेचर लगभग 5430 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, जो कि सन के सरफेस के टेम्परेचर के बराबर है। यह इतना ज़्यादा गर्म है कि टेक्टोनिक प्लेट्स की एक्टिविटी पर रॉक्स एक्चुअल में पिघल जाती हैं और मैग्मा बन जाता है। जब यह मैग्मा मेंटल में आता है तो यहाँ पर प्रेजेंट वाटर हीट की वजह से भाप में बदल जाता है, जिसकी वजह से प्रेशर क्रिएट हो जाता है। कभी-कभी यह लीक आउट होकर अर्थ के सरफेस पर आ जाता है, जिसे लावा कहते हैं।
वोल्केनिक एक्टिविटी को अगर सोडा बोतल से समझें तो कुछ इस तरह से हैपन होती है। साइंटिस्ट ने वोल्केनोज को तीन कैटेगरी में रखा हुआ है। First active volcano. Active volcano recent past में एक्टिव थे और इनके एक्टिव होने की चांसेस ज़्यादा रहते हैं, जैसे कि Mount Aso Japan, Mount Etna Italy और माउंट बटूर इंडोनेशिया।
दूसरे नंबर पर डोरमेंट या सुप्त jwalamukhi, जो काफ़ी लंबे समय से नहीं फटे हैं लेकिन फ्यूचर में फट सकते हैं, जैसे माउंट किलिमंजारो इन तंजानिया और माउंट फूजी इन जापान।
थर्ड नंबर पर एक मृत jwalamukhi. साइंटिस्ट मानते हैं कि ये दस हज़ार साल पहले से नहीं फटे हैं और इनके फ्यूचर में फटने के चांसेस कम हैं, जैसे कि बेन नेविस यूनाइटेड किंगडम और माउंट वुनियोंग ऑस्ट्रेलिया। भारत के अंडमान निकोबार के बारन आइलैंड में एकमात्र सक्रिय jwalamukhi. Volcano इरप्शन की तीव्रता की नाप वीईआई यानी वोल्कानिक एक्सप्लोसिविटी इंडेक्स स्केल पर की जाती है। इसका सबसे पावरफुल volcano इरप्शन 1815 में इंडोनेशिया के माउंट तंबोरा volcano इरप्शन है, जिसकी तीव्रता सेवन थी।
और volcano की स्टडी को वोल्कानोलॉजी कहते
jwalamukhi का फटना इतना खतरनाक हो सकता है, इसका अंदाज़ा इस एग्जाम्पल से लगाया जा सकता है। 1815 में इंडोनेशिया के माउंट तंबोरा volcano इरप्शन में लगभग ढाई लाख लोगों को जान गंवानी पड़ी। यह इतना पावरफुल था कि इसके फटने की आवाज़ 2600 किलोमीटर दूर सुमात्रा में गन फायर की तरह सुनाई दी थी और इसकी राख लगभग 1300 किलोमीटर दूर गिरी थी। एक तरफ जहाँ jwalamukhi इतना डिस्ट्रक्टिव है, वहीं दूसरी तरफ आग के इस फव्वारे को दुनिया भर के लोग अपनी आंखों के साथ साथ अपने कैमरे में कैद करना चाहते हैं। Iceland land of fire and ice Europe का सबसे बड़ा और सबसे एक्टिव volcano रीजन है।
इसकी राजधानी रेकजाविक से 32 किलोमीटर दूर फागराडाल फॉल्स माउंटेन पर 3 अगस्त 2022 को jwalamukhi से निकलते आग के फव्वारे को देखने के लिए लोकल और फॉरेनर्स की हजारों की भीड़ इकट्ठा हो रही है।
रेकजाविक से उड़ने वाली फ्लाइट्स अपने पैसेंजर को नज़ारा दिखाने के लिए इसके पास से गुजर रहे हैं। पहले ही दिन लगभग दस हज़ार टूरिस्ट काउंट किए गए हैं। यह ऐसा पहली बार नहीं है। यह मार्च 21 पे इसी जगह पर volcano इरप्शन को देखने के लिए लगभग चार लाख तीस हज़ार टूरिस्ट अट्रैक्ट हुए थे। ये प्लेसेस ब्यूटीफुल हैं, थ्रिलिंग हैं, अट्रैक्टिव हैं, लेकिन डिस्ट्रक्टिव भी हैं, destroyer भी हैं। अगर ये फैक्ट अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you.